पूर्व केंद्रिय बानिच्य मंत्री एवं कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता अनंद शर्मा के जुनाविश साल में हेमाचर फ्रदेश के दोरे से नई सियासी हलचल पैदा हो दिया है काफी समय से लोगों की उमीदें जुड़ी हुई थी के ये प्रोजेक्ट अब जल्दी शुरू हो जाएगा और ये जो प्रोजेक्ट है लगबग 15 साल पुराना प्रोजेक्ट है और पिछले कल परशाशन दवारा एक लेटर इशू कर दिया गया कि इनमें अभी कुछ काम होने को हैं तो इसको आगे कीजिए डी सी साथ दवारा जो अननशनमा जी के आफिस को लेटर जारी किया गया उसमें जो कॉम्णिटी सेंटर है कलेस्टन वाला उसको लेके ये कहा गया कि जो एक्जीक्यूटिव जो आपका एक्सियन है उनके मताबिक जो है इस कॉम्णिटी सेंटर का कारे जो है वो पूरा कर लिया गया है और जो इसका मैप है वो एप्रूवल के लिए मिंसिपल कार कर्पूरेशन के पास है तो इसलिए इसको जो है आगे किया जा इस प्रोग्राम को दूसरा जो उद्गाटन होना था ओल्ड एज होम का मशोबरा में उसमें ये कारण दिया गया कि ये जो प्रोजेक्ट है एस पर डिस्टिक सोशल वेलफेर ओफिसर इसमें अभी छुट- की हैं अभी तो ये जो बहाने इन्होंने लगाए हैं कोई ये प्रोजेक्ट नहीं नहीं है और बहाना क्या दे रहे हैं कि इसका जो मैप एप्रूवल के लिए म्यूंसिपल कार्पूरेशन के पास है म्यूंसिपल कार्पूरेशन का अपना प्रोजेक्ट है ये और बड़ी हिराने की बात है पंदरा साल से ये प्रोजेक्ट चल रहा है अब जब उदगाटन का टाइम आया तब ही आदा रहा है कि इनका उसका एप्रूवल होना भी मैपका और दूसरा ओल्डेज होम वाला देखिए उसमें क्या म्यूसिपल कार्पोरेशन से जो हैं फॉर्मेल्टी जो हैं पूरी होनी है ये तोटली राजनितिक मामला है और ये लोग नहीं चाते कि इनके जो हैं उदगाटन हो और लोगों को जो है फैसलिटी मिलें जो अभी मिलने जा रही है और इसमें कोई दोराय नहीं है कि ये साजिश के तहत जो है इसको आगे करने का प्रयास किया जा रहा है गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा ये एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है बुशन जोलर्स अनमोल रिष्टों के लिए